जिन्दगी में कभी हार मत मानिये क्योंकि सूरज डूबने के बाद ही तो चांद की सुरुवात होती है जिन्दगी में सबसे बड़ी सिक्षा उन जखमों से मिलती है जो वक्त और हालात देते हैं दर्द तब तक बेकार है जब तक कि आप उसे कुछ सीखने का मौका नहीं दे दे जीवन में हर रात के बाद एक सुबा जरूर आती है जब दुनिया कहे तुम हार चुके हो अब खुद से कहो खोशिश अभी बाकी है अंधेरे में भी खुद को रौशन रखना क्योंकि चांद भी तब तक चमकता है जब तक आस्मान में अंधेरा होता है अंधेरों में भी जो चमकते हैं वही सितारे कहलाते हैं आसु वो दुआ है जो लबो तक तो नहीं पहुंशते लेकिन खुदा तक जरूर पहुंशते हैं जिने हम खो देते हैं, वो कहीं न कहीं हमारी यादों में जिन्दा रहते हैं, जिन्दगी वो नहीं जो हमें मिली है, बल्कि जिन्दगी तो वो है जो हम जी रहे हैं, कभी कभी बिचाडने का दर्द भी, जिन्दगी के सबसे खुपसूरत ऐसासों में से एक होता है, वक्त कुछ ठीक कर देता है बस थोड़ा सा सब्र रखना जरूरी होता है दर्द तब तक बेकार है जब तक आप उसे अपनी ताकत नहीं बना लेते जिन्दगी की सबसे बड़ी सीख उन लम्हों से मिलती है जो हमें तोड़ते हैं फिर भी हम चलते रहते हैं जिन्दगी की धूप क की बड़ी हो तो छाओ का इंतजार करना सेको अकेले बन में ही सबसे बड़ा दर्द छुपा होता है लेकिन कभी-कभी यही दर्द हमें सबसे बड़ी सीख देता है जिन्दगी का हर जिन्द और किसी दूसरे से कहने का साहस नहीं profession जिन्दगी की कहानी में कभी-कभी दर्ध ही सबसे बड़ा किरदार बन जाता है। एक जूठे विक्ति की यही सजा होती है कि वो जब सच बूलता है तो उसमें कोई भरोसा नहीं करता। शब्द तो दिल से निकलते हैं, दिमाग से तो मतलब निकलते हैं। सिर्फ एक बहाने की तलास होती है, निभाने वाले को भी और छोड के जाने वाले को भी। अकेले छोडने वालों को यह बताना जरूरी है कि हम अकेले ही बहुत है। कभी-कभी जंग जीतने के लिए जिन्दगी भी दाओं पे लगानी पड़ती है। सिर्फ दिखावे के लिए अच्छा होना, बुरे होने से भी बुरा होता है। अगर बड़ी जीत हासिल करनी है, तो कभी छोटी-छोटी हार से डर मत जाना। जो रिस्ते गहरे होते हैं, वो अपने पन का सोर नहीं मचाते। जीवन में अगर सम्मान चाहिए, तो थोड़ा एंकार तो रखना ही होगा। दूर देखने के चकर में बहुत कुछ पास से गुजर जाता है। दुनिया में सबसे खुश वो लोग हैं, जो ये जान चुके हैं, दूसरों से उमीद करना भेकार है। जहां वक्त और इज़्जत मांग कर मिले, उस रिष्टे को छोड़ देना ही बहतर होता है। तुम अपने आपको मस्बूत बना लो या फिर दुखी बना लो, दोनों में मेहनत बराबर लगती है। पैसला आपका है। आप खुश रहना चाहते हो या फिर दुखी रहना चाहते हो। किसी को इतना भी इग्नोर मत करो कि वो आपके बिना जीना ही सीख जाए। क्या फर्क पड़ता है कि कौन खिलाफ है। बस जो साथ है वो लाजवाब है। ज्यादा बहस अक्सर रिस्तों को खराब कर देती है। कभी कभी खामोस हो जाना ही अच्छा रहता है। क्योंकि खामोसी बहुत कुछ कहती है। कभी भी अपनी भावनाओं को ऐसे विक्ति पर बरबाद ना करे। जिसे आपकी भावनाओं की कोई कदर नहीं। गैरों पर कौन गौर करता है। बात जब भी चुबती है अपनों की ही चुबती है। जो मासूम लोग होते हैं वो गुस्से में भी रोने लग जाते हैं। अकेले कैसे रहा जाता है कुछ लोग यही सिखाने के लिए हमारी जिद्दगी में आते हैं। आज कल के इंसान दिल से नहीं बलकि जरूरत से रिस्ता बनाते हैं। कभी कभी नए लोग भी पुराने लोगों से ज़्यादा वफादार मिल जाते हैं। एहंकार सत्य को सुईकार नहीं करता और सत्य को जानने वाला एहंकार नहीं करता। जो रास्ता तुम्हारा नहीं वो मंजिल भी तुम्हारी नहीं है। किसी इंसान की पीछे भाग कर अपनी value कम मत करो जो आपका होगा वो आपको छोड़ कर कभी नहीं जाएगा लोगों को खुश करते करते आपकी जिन्दगी बीच जाएगे लेकिन फिर भी आप लोगों को खुश नहीं कर पाओगे इसलिए बहतर है आप दूसरों को छोड़ कर खुद को खुश रखे हर बात को दिल पे ले लेना दिमाग की सबसे बड़ी बिमारी होती है सब की अपनी अपनी सोच होती है कुछ लोग नावड में भी अच्छे गुड देख लेते हैं और कुछ लोग राम की चरित्र में भी दोस देख लेते हैं प्रार्थना से परिष्थिती बदले या ना बदले पर मिट्टी का चरित्र जरूर बदल जाता है नाम और पहचान बेशक छोटी होनी चाहिए पर अपनी होनी चाहिए साथ उसके रहो जिसके तबीयद खराब हो लेकिन उसके साथ कभी मत रहो जिसके नियत खराब हो भगवान महंगी घड़ी सब को दे पर मुश्किल घड़ी किसी को न दे वक्त जब फैसला करता है तो गवाहों की जरूरत नहीं होती इंसान अपनी गलती पे अच्छा वकिल बन जाता है लेकिन दूसरों की गलती उपे सीधा जज़ बन जाता है जिन्दगी की रेस में जो आपको दोड़ कर नहीं हरा पाते वही आपको तोड़ कर हराने की कोशिश करते हैं हमेशा अपने दिल की सुनिये क्योंकि उसे पता होता है कि आपको क्या बनना है दूसरों पर पिएशडी करने से बहतर है हम खुद ग्रेजुएट हो जाएं जो चीज आपको चैलेंज करती है वही चीज आपको चेंज कर सकती है ख्वाहिशें भले ही छोटी हूँ लेकिन उन्हें पूरा करने के लिए दिल का जिद्धी होना जरूरी होता है हार के डर जाने से बहतर है जीत की कोशिश में मर जाना जिन्दगी में अक्सर अकेले पन से वही गुजरता है जो अपने सही फैसले चुनता है डर्द हमेशा अपने ही देते हैं वरना गहरों को क्या पता कि हमें तकलिफ किस बात से होती है किसी को हमें इतना महत तो नहीं देना चाहिए कि वो हमारे चेहरे से मुसकान ही छीन ले जिस दिन आप अपनी हसी के माली खुद बन जाओगी उस दिन आपको कोई भी रुला नहीं पाएगा अपने रास्ते आप खुद चुनिये क्योंकि आपको आप से बहतर और कोई नहीं जानता अगर संबंध आत्मा से हो तो दिल नहीं भरा गरते लोगों को इस बात से फर्क नहीं पढ़ता कि आप खुश हो या नहीं उन्हें तो फर्क इस बात से पढ़ता है कि आप उन्हें खुश रखते हैं या नहीं कपड़े और चेहरे अक्सर जूट बोला करते हैं इंसान की असलियत तो वक्त बताता है बादशाह तो वक्त होता है इंसान तो बस योही गुरूर करता है